Hello everybody, कैसे हैं आप सब? Simplify Law में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा ये सेशन होने जा रहा है family law के एक टॉपिक पर जिसका नाम है Stridhan. इस सेशन की शुरुआत करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। Stridhan सबसे पहले देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन। देखिए, as per Hindu law, Stridhan is whatever a women receives during her life time. Stridhan includes all movable, immovable property gifts received by women prior to marriage, at the time of marriage, during childbirth and during her widowhood. तो हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग Stridhan बेसिकली एक ऐसा धन या ऐसी प्रॉपर्टीज़ जो विमेन को उसके लाइफ टाइम में मिलती जाती हैं, फिर चाहे वो मूवेबल हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, या ये जो मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसे गिफ्ट के तौर पर मिली हो, फिर चाहे वो शादी से पहले हो, शादी के दरमियान जो भी रिचुअल्स या सेरेमनीज़ होते हैं उसमें गिफ्ट के अकॉर्डिंग मिली हो, या चाइल्ड बर्थ के दौरान मिली हो, या विडोहुड के दौरान मिली हो, तो ऐसी जो कुछ भी प्रॉपर्टीज़ या ऐसी जो कुछ भी धन, जो कुछ भी गिफ्ट्स वो उसके पूरे लाइफ टाइम में कलेक्ट या अक्यूमुलेट करती जाती है, वो उस पर्टिकुलर विमन का Stridhan होता है। Stridhan differs from dowry in the way that it is the voluntary gifts given to a woman before or after her marriage and has no element of coercion. तो Stridhan को हम डाउरी से इस तरह से डिफ़र कर सकते हैं कि Stridhan जो है हम कह सकते हैं कि वॉलेंट्री गिफ्ट्स होती हैं जो एक विमेन को मिलती हैं शादी से पहले या शादी के बाद, शादी के दौरान, ये सब जो है वो गिफ्ट्स होती हैं और वॉलेंट्रीली विमेन को मिलती है बिना किसी एलिमेंट ऑफ कोअर्जन के, यानी यहाँ पे कोई दबाव या पे कोई फोर्स कोअर्जन नहीं होता है। लोगों ने या फिर उसके रिलेटिव्स ने उसे वॉलेंट्री दी होती हैं, वॉलेंटरीली ये सब गिफ्ट्स जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये विमेन को मिली होती हैं और ये सब जो चीज़ें हैं वो उसके Stridhan है, उस पर सिर्फ उसी का हक होता है। Women have an absolute right over their stridhan. जैसे कि मैंने कहा उस Stridhan के ऊपर उस विमेन का पूरा एब्सोल्यूट अधिकार होता है। ओके, देखिए मीनिंग ऑफ Stridhan और अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको कि Stridhan बेसिकली ये क्या कंसेप्ट है। देखिए, the word Stridhan has been derived from the words stri meaning a women and the word dhana means property, यानी कि विमेन की property. Okay, therefore on combining this two words we get the property of women, that is her stridhan, उसकी प्रॉपर्टी जिस पर सिर्फ और सिर्फ स्त्री का अधिकार है, सिर्फ और सिर्फ उस विमेन का अधिकार है।
Any kind of movable and immovable property such as cash, ornaments, deposits, investments, receivable and immovable property in any form may constitute stridhan. तो Stridhan ये स्पेसिफिकली ज्वेलरी के ही फॉर्म में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। Stridhan ये कैश के फॉर्म में भी हो सकता है, अगर उसे किसी ने गिफ्ट के तौर पर कैश उसके हाथ में रखा या कैश दिया है, ठीक है। ऑर्नामेंट्स हो सकते हैं, उसके नाम पर अगर कोई डिपॉजिट्स या इन्वेस्टमेंट्स हो या कोई मेंटेनेंस उसे मिल रहा है, फिर चाहे वो आफ्टर विडो होने के बाद हो या फिर डाइवोर्स के बाद हो, तो इस तरह से उससे जो भी प्रॉपर्टी फिर मूवेबल हो इमूवेबल हो उसके पास अक्यूमुलेट होती जाती है, कलेक्ट होती जाती है, वो एक तरह का Stridhan है, ठीक है, और उस पर सिर्फ उसी का हक है। In the case of Pratibha Rani versus Suraj Kumar, इस केस में देखिए the honourable Supreme Court enlisted the following to constitute the stridhan. तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये जो फॉलोइंग हम लिस्ट अभी देखेंगे ये इसे उन्होंने Stridhan बताया है। देखिए, gifts made before the nuptial fire, that is during the marriage ceremonies या वेडिंग सेरेमनीज के दौरान जो कुछ भी रिचुअल्स होते हैं उसके दौरान अगर उसे कोई गिफ्ट मिला हो रिलेटिव से कह लीजिए, तो वो उसका एक Stridhan है। Gift made at the bridal procession, that is while the bride is being led from her residence of her parents to that of her husband, यानी कि हम कन्यादान कह सकते हैं। कन्यादान के दौरान अगर उसे किसी तरह का गिफ्ट मिला हो या प्रॉपर्टी मिली हो, ठीक है, तो ये भी उसका Stridhan है। Gift made in token of love, that is those made by her father-in-law and mother-in-law and those made at the time of the bride making obeisance at the feet of elders, यानी कि कह सकते हैं हम कि टोकन ऑफ लव के तौर पर अगर उसके सास ससुर ने, अगर किसी रिलेटिव ने ऐसे ब्राइड को या फिर आशीर्वाद के तौर पर अगर कुछ दिया हो तो वो भी उसका Stridhan है। Fourth, gifts made by the father of the bride, यानी कि ब्राइड के फादर ने या ब्राइड के मदर ने या ब्राइड के भाई ने अगर उसे कोई गिफ्ट दिया हो तो ये सब चीज़ें क्या होंगी, ये Stridhan होंगी और इस पर सिर्फ उस वुमेन का हक है, ठीक है। देखिए अब how stridhan is acquired, kinds of women's property, kinds of stridhan, ऐसे किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Stridhan किस तरह से अक्वायर होता है या काइंड्स ऑफ वुमेन्स प्रॉपर्टी बताइए या काइंड्स ऑफ Stridhan बताइए, तो चाहे कोई भी क्वेश्चन आए हमें यही आंसर लिखना है। देखिए, according to section 14 of the Hindu Succession Act 1956, property obtained by a women from the following sources is her absolute property. देखिए section 14 of the Hindu Succession Act के अकॉर्डिंग, 1956 एक्ट के अकॉर्डिंग, प्रॉपर्टी जो भी वुमेन ऑब्टेन करती है ये फॉलोइंग सोर्सेज से जो अभी हम देखेंगे वो उसका क्या होगा, उसका Stridhan होगा, वो उसकी एब्सोल्यूट प्रॉपर्टी रहेगी।
देखिए सबसे पहला क्या है, gifts and bequest from relations, यानी कि बेसिकली जो उसके पेरेंट्स या उसके रिलेटिव से उसे मिलता है। देखिए, such gifts may be made to women during her marriage, wedding rituals और widowhood by her parents and the relations और by the husband and his relation. यानी कि ऐसे कोई गिफ्ट्स जो विमेन को मिलते हैं उसकी शादी के दौरान या वेडिंग रिचुअल्स के दौरान या विडो होने के बाद या फिर अगर उसे कोई मेंटेनेंस मिल रहा है, ठीक है, ये सब चीज़ें उससे पेरेंट्स से अगर मिल रही हैं, उसके रिलेटिव से मिल रही हैं, उसके हस्बैंड से मिल रही हैं, तो ये सब चीज़ें Stridhan के अंदर आएंगी। Such gifts may be inter vivos और बाय will, एक दूसरे के एक्सचेंज में from one living person to the other living person with the consent of both the living beings over. The Dayabhaga school doesn't recognise gifts of immovable property by husband as stridhan. तो दयाभागा स्कूल जो है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, जो हस्बैंड से उसे अगर मिलती है तो उसे एज अ Stridhan करके रिकॉग्नाइज नहीं करती। ओके, आगे देखते हैं, gifts and bequest from non relations, यानी कि किसी स्ट्रेंजर से अगर उसे कोई प्रॉपर्टी या उसे या कोई गिफ्ट मिलता है, ठीक है, जो उसके रिलेशन में या रिलेटिव्स में से नहीं आता है। देखिए, property received by way of gift inter vivos और under a will of strangers, that is other than the relations to a women during kanyadan और any other nuptial rituals constitutes her stridhan. अगर कोई स्ट्रेंजर भी कन्यादान के दौरान या वेडिंग के दौरान अगर उसे किसी तरह की गिफ्ट देता है या किसी तरह का कुछ भी ऐसे देता है तो वो उसका Stridhan होगा। Property given to a woman by a gift inter vivos or bequeathed to her by her strangers during all these ceremonies is stridhan according to the Bombay, Banaras and Madras schools over here. अगला देखते हैं, देखिए property acquired by self exertion, science and arts. A women may acquire property at any stage of her life by her own self exertion, such as by manual labour, by employment, by singing, dancing etcetera, और by any mechanical art, along with the property thus acquired during widowhood और ब्राइडल प्रोसेशन is her stridhan. जैसे कि हमने कहा कि उसके कन्यादान के टाइम या फिर विडोहुड के दौरान या फिर किसी वेडिंग रिचुअल्स के टाइम अगर उसे कोई या फिर आशीर्वाद के तौर पर अगर कोई उसे प्रॉपर्टी या गिफ्ट मिलता है तो वो उसका Stridhan होता है। तो अब उसके साथ ही साथ अगर कोई विमेन, अगर विमेन उसके लाइफ में पूरे अगर खुद से अगर कुछ कमाती है या खुद से कुछ प्रॉपर्टी क्रिएट करती है, फिर चाहे वो कुछ काम कर कर हो, एम्प्लॉयमेंट से हो या डांस करके, गाना गा के या किसी भी तरह से अगर खुद से कुछ वो प्रॉपर्टी अक्वायर करती है तो वो भी उसका Stridhan होगा और उस पर भी सिर्फ उसी का हक होगा।
देखिए, property purchased with the income of Stridhan. In all schools of Hindu law it is a well settled law that the properties purchased with Stridhan और with the savings of Stridhan as well as all accumulations and savings of the income of Stridhan constitute Stridhan. देखिए, इसमें क्या कहा गया है कि हिंदू लॉ की जो भी स्कूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि जो Stridhan है, अगर उस Stridhan से अगर उसने कोई प्रॉपर्टी ली है या अपने नाम पर कोई प्रॉपर्टी खरीदी है या उस Stridhan को सेव कर कर अगर उसने कोई प्रॉपर्टीज़ क्रिएट की है, ठीक है, तो ये सब जो चीज़ें हैं या ये सब जो प्रॉपर्टीज़ हैं जो उसने Stridhan की मदद से या Stridhan का यूज़ कर कर उसने प्रॉपर्टीज़ खरीदे हैं, तो वो प्रॉपर्टीज़ भी उसी की होंगी, वो भी उसका Stridhan ही होगा। देखिए, अगला देखते हैं property purchased under a compromise. When a person acquires property under a compromise, what estate he will take in it depends upon the compromise date. Property obtained by a woman under a compromise whereunder she gives up her right will be her Stridhan. While she obtains some property under a family arrangement, whether she gets a Stridhan or women's estate will depend upon the terms of the family arrangement. यानी कि इसके अंदर कहा है कि किसी तरह के फैमिली अरेंजमेंट में अगर उसे कोई प्रॉपर्टी मिलती है या फिर किसी तरह का कह सकते हैं हम कि अगर फैमिली के अंदर अगर कोई पार्टीशन या फिर फैमिली के अंदर अगर कोई बंटवारा टाइप से कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं कि ये पर्टिकुलर प्रॉपर्टी या यह पर्टिकुलर हिस्सा इस विमेन को मिलेगा, ये पर्टिकुलर हिस्सा उसके भाई को मिलेगा, इस तरह से अगर कोई चीज़ें फैमिली में हो रही हैं या फिर कॉम्प्रोमाइज़ से अगर उसने खुद के राइट्स या खुद की जो प्रॉपर्टीज़ सैक्रिफाइस की हैं या कॉम्प्रोमाइज़ करके अपने राइट्स को गिव अप किया है, तो वो भी उसका Stridhan होगा। नेक्स्ट देखिए, property obtained in lieu of maintenance. Under all the schools of Hindu law, payments made to a Hindu female in lump sum or periodically for her maintenance and all the arrears of such maintenance constitute Stridhan. यानी कि हिंदू लॉ के स्कूल्स के अकॉर्डिंग जो भी पेमेंट हिंदू फीमेल को मिलती है या पीरियोडिकली अगर उसे किसी तरह का मेंटेनेंस मिल रहा है, ठीक है, उसके लिविंग के लिए, उसके सर्वाइविंग के लिए अगर उसे किसी तरह का मेंटेनेंस मिल रहा है, तो वो मेंटेनेंस भी उसका Stridhan होगा। Similarly, all movable or immovable properties transferred to her by way of an absolute gift in lieu of maintenance constitute her Stridhan. यानी कि कोई इमूवेबल या मूवेबल प्रॉपर्टी अगर मेंटेनेंस के तौर पर उसे एज अ एब्सोल्यूट गिफ्ट के तौर पर अगर दी गई है तो वो पर्टिकुलर थिंग भी उसका Stridhan होगा। नेक्स्ट है प्रॉपर्टी इनहेरिटेड बाय विमेन।
अगर इनहेरिटेंस से, ठीक है, अगर इनहेरिटेंस से अगर विमेन को अपने फादर से या ग्रैंड फादर से अगर कोई प्रॉपर्टी आई है उसके हिस्से में, तो वो भी उसका Stridhan होगा। Property received under a decree और अवार्ड और थ्रू एडवर्स पोजेशन, यानी कि कोर्ट के डिक्री की वजह से या कोर्ट का अगर कोई फैसला हुआ है जिसके थ्रू उसे अगर कोई प्रॉपर्टी मिली है, ठीक है, उसके अंदर वो पोजेशन किसी प्रॉपर्टी का आया है, तो वो भी Stridhan होगा। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं प्रॉपर्टी रिसीव्ड इन इनहेरिटेंस। जैसे कि मैंने पहले भी बताया, a Hindu female may inherit property from her male और a female from her parent side और from husband side. The Mitakshara constituted all inherited property a Stridhan, while the Privy Council held such property as women's estate over here. जैसे कि मैंने कहा, अगर हिंदू फीमेल किसी तरह की प्रॉपर्टी इनहेरिट करती है, फिर चाहे मेल से हो, फीमेल से हो, उसके पेरेंट्स साइड से हो या हस्बैंड साइड से हो, तो यहाँ पे उसे Stridhan कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है या माना जाता है। Mitakshara constituted all inherited property a Stridhan, while the Privy Council held such property as a women's estate. यानी कि मिताक्षरा जो है उसने इनहेरिटेड प्रॉपर्टी को Stridhan माना है, लेकिन प्रिवी काउंसिल ने वैसी प्रॉपर्टी को विमेंस एस्टेट ऐसा नाम दिया है। देखिए अगला देखते हैं property obtained on partition. When a partition takes place, except in Madras, father's wife, mother and grandmother take a share in the joint family property. यानी कि जब कोई पार्टीशन होता है तब मद्रास को छोड़कर जो भी मदर है, ठीक है, फादर्स वाइफ, मदर या ग्रैंड मदर है, उन्हें भी जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के में क्या मिलता है, शेयर मिलता है। In the Mitakshara jurisdiction, including Bombay and the Dayabhaga school, it is an established view that the share obtained on partition is not a Stridhan but women's estate. यानी कि दयाभागा स्कूल में या मिताक्षरा जुरिस्डिक्शन में ऐसा माना गया है कि पार्टीशन में जो भी शेयर अगर विमेन को मिलेगा तो वो उसका Stridhan नहीं होगा, वो उसे विमेंस एस्टेट कहा जाएगा। अब देखिए power of a Hindu female over her women's estate, यानी एक हिंदू फीमेल के पास क्या पावर है उसकी विमेंस स्टेट को लेकर, उसकी स्टेट को लेकर, उसकी प्रॉपर्टी को लेकर। तो सबसे पहला तो ये है कि पावर ऑफ मैनेजमेंट है उसके पास। देखिए power of management, like the karta of a Hindu joint family, she has a full power of the management. यानी कि हिंदू जॉइंट फैमिली के कर्ता के पास जो भी मैनेजमेंट को लेकर पावर है, उसी तरह की पावर यहाँ पे विमेन को भी दी गई है उसके स्टेट के मैनेजमेंट को लेकर। The karta is merely a co owner of the joint family, there being other coparceners, but she is the sole owner. यानी कि कर्ता देखा जाए तो वो सिर्फ को ओनर होता है जॉइंट फैमिली का, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, जो ये विमेन है वो सोल ओनर होती है उस प्रॉपर्टी की, कोई को पार्टनर्स या कोई नहीं होता। वो जो कुछ भी प्रॉपर्टी है वो सिर्फ उसी की है और उस पर एब्सोल्यूट ओनरशिप और उस पर एब्सोल्यूट जो अधिकार है वो सिर्फ उसी विमेन का है।
She alone is entitled to the possession of the entire estate and its income. उसका possession का, उसकी पूरी income का, उस property की वो अकेली हकदार होती है। Her power of spending the income is absolute. She did not save and if she saves it will be her stridhan. She alone can sue on behalf of the estate. वो अकेली अपने estate के behalf में sue कर सकती है और उस अकेली को कोई sue कर सकता है, ठीक है। यानी यहाँ पे कोई पार्टनर या को पार्टनर आपको नहीं मिलेगा। She continues to be its owner until the forfeiture of estate by her remarriage, adoption, death or surrender. यानी कि वो तब तक ओनर रहेगी, उसकी अकेली प्रॉपर्टी की अकेली मालकिन रहेगी जब तक उसके एस्टेट का फोरफीचर नहीं हो जाता रीमैरिज की वजह से, अडॉप्शन की वजह से, डेथ या सरेंडर की वजह से। तो ये एक पावर है विमेन के पास। अगला पावर ये है कि power of alienation. She has a limited power of alienation like Karta. Her powers are limited and she can alienate property only in the exceptional cases. She can alienate the property for the following. तो इस तरह से जैसे कर्ता के पास एलिनेशन को लेकर लिमिटेड पावर्स थे, उसी तरह यहाँ पर भी एलिनेशन को लेकर लिमिटेड पावर्स हैं विमेन के पास Stridhan को लेकर। तो वो इस तरह से अपनी प्रॉपर्टी एलिनेट कर सकती है। सबसे पहले legal necessity, that is for her own need and for the need of the dependents of the last owner, यानी कि जब लीगल नेसेसिटी हो तब। Second, for the benefit of estate, अगर एस्टेट के बेनिफिट के लिए अगर उसे कुछ करना हो एलिनिएट वगैरह तो वो कर सकती है। And third, for the discharge of indispensable duties. Indispensable duties यानी कि अगर ऐसी कोई ड्यूटीज़ हैं उसके ऊपर, जैसे कि मैरिज को लेकर, उसके बेटी के मैरिज को लेकर, या फनरल राइट्स अगर उसके हस्बैंड के करने हैं वो, श्राद्ध and gifts to Brahmans for the salvation of his soul, तो ये सब चीज़ों के लिए अगर उसे अपनी जो प्रॉपर्टी है वो एलिनिएट करनी पड़ी या डिस्चार्ज करनी पड़ी तो वो कर सकती है। अगला देखिए पावर है उसके पास सरेंडर, यानी कि renunciation of estate by the female owner. She has the power of renouncing the estate in favour of the nearest reversioner. This means that by a voluntary act she can accelerate the estate of the reversioner by conveying the absolutely the estate, thereby destroying her own estate. This is an act of self echement on her part and operates as her civil death. यानी कि अगर खुद होकर फीमेल, अगर खुद होकर वो विमेन चाहे तो अपनी प्रॉपर्टी रिनाउंस कर सकती है, सरेंडर कर सकती है किसी क्लोज वन को या किसी क्लोज रिलेटिव को, ठीक है। वो यहाँ पे क्या है, कोई उस पर प्रेशर या कोवर्जन नहीं डाल सकता। यहाँ पे इसकी खुद की विल मायने रखती है। अगर वो खुद से पर्सनली चाहती है सरेंडर करना उसकी प्रॉपर्टी या उसके rights related to the property, then she can. Okay, देखिए अगला है reversioner. On the death of the female owner the estate reverts to the heirs और the heirs of the last owner as if the latter died when the limited estate ceased over. Such heirs may be male or female, known as reversioner. यानी कि जो भी फीमेल ओनर है उस प्रॉपर्टी की, उस स्टेट की, उसके डेथ के बाद उसकी जो भी प्रॉपर्टी है वो उसके लास्ट ओनर जो भी है हायर्स, उस उन्हें क्या हो जाती है, रिवर्ट हो जाती है, उन्हें मिल जाती है। ओके, अगला देखिए राइट ऑफ रिवर्शनर। अब ये रिवर्शनर जो हैं, ये जो भी उसके जो हेयर्स हैं, जो भी उसके क्लोज वंस हैं, तो ये जो रिवर्शनर्स हैं उनके पास ये राइट है कि वो जो फीमेल ओनर है वो उसे प्रिवेंट कर सकते हैं उसकी जो प्रॉपर्टी है वो वेस्टफुली यूज़ करने से या वेस्टफुली एलिनिएट करने से, यानी कि उस प्रॉपर्टी का कुछ गलत तरीके से एलिनिएशन या यूज़ होने नहीं दे सकते। रिवर्शनर के पास ये राइट है। अब देखिए application under the allied laws. A women's right to her Stridhan is protected under the law. Section 14 of the Hindu Succession Act 1956 related with section 27 of the Hindu Marriage Act 1955। इसमें ये कहा गया है इन लॉज के अंदर कि even if it is placed in the custody of her husband और her in laws, they would be deemed to be trustees and bound to return the same if and when demanded by her. यानी इन लॉज के अंतर्गत ये कहा गया है कि अगर उसका जो Stridhan है या उसकी जो भी प्रॉपर्टी है वो हस्बैंड और उसके इन लॉज के अंडर में होगी, उनके कंट्रोल में होगी, तो वो जो हस्बैंड और उसके जो इन लॉज हैं वो सिर्फ एज अ ट्रस्टी करके एक्ट करेंगे, उनका उस पर कोई एज अ ओनर राइट नहीं है। और जब भी अगर ये वुमेन जो है डिमांड करे तो उन्हें उस प्रॉपर्टी को, उस स्टेट या Stridhan को उन्हें लौटाना होगा। अगला देखिए section 12 of the Domestic Violence Act 2005 provides for women right to her Stridhan in cases where she is a victim of domestic violence over. यानी कि डोमेस्टिक वायलेंस का जो एक्ट है उसके अंदर सेक्शन 12 के अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि अगर डोमेस्टिक वायलेंस की अगर वो विमेन विक्टिम होगी तो उसमें उसका जो Stridhan का जो राइट है वो वायलेट नहीं होने दिया जाएगा, उसका जो Stridhan का राइट है उसे मिलेगा, उसकी जो कुछ भी प्रॉपर्टी, उसका जो कुछ भी धन होगा वो उसके पास सही सलामत दिया जाएगा। अगला देखिए, the provisions of this law can be easily invoked for recovery of the Stridhan. The magistrate may direct the respondent to return to the possession of the aggrieved person a Stridhan or any other property or valuable security to which she is entitled. यानी मैजिस्ट्रेट जो है वो जो भी रिस्पोंडेंट होगा, जो भी उसके हस्बैंड या इन लॉज होंगे, उन्हें डायरेक्ट कर सकते हैं कि जो कुछ भी आपके पोजीशन में जो कुछ भी प्रॉपर्टी है इसे वापस लौटा दिया जाए। Again, under Section 18, Clause 2 of the Domestic Violence Act, the law says that a woman is entitled to receive the possession of the Stridhan, jewelry, clothes and other necessary items. The term economic abuse has also been provided under the Act. यानी कि ये एक economic abuse नाम का एक टर्म इसमें भी ऐड किया गया है। यानी कि इसका मतलब ये है कि इकोनॉमिक के तौर पर या फिर पैसों के लिए या इकोनॉमिकली उसे हरास करने के लिए अगर कोई उसका अब्यूज़ कर रहा है या अब्यूज़ हो रहा है उस विमेन का, तो यहाँ पर प्रोटेक्शन उसे मिलेगा। तो ये है बेसिकली Stridhan, इसके प्रोविजंस, किस तरह से हम Stridhan अक्वायर कर सकते हैं, Kinds of stridhan क्या है, हमने डिटेल में बहुत ही अच्छे से बहुत ही आसान सी लैंग्वेज में डिस्कस किया है। अगर आपको फिर भी अगर इसमें कुछ डाउट हो तो प्लीज़ आप पूछ सकते हो, आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो, पूछिए, मैं ज़रूर उसके आंसर देने की कोशिश करूँगी। अगर आपको आज का ये सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। Thank you so much.